Hello everyone, welcome back to my channel. जैसे कि मैं अपने इस चैनल पर आपके साथ स्किन केयर और हेयर केयर से रिलेटेड जो वीडियोस हैं वो शेयर करती हूँ, उसी तरह से आज मैं आपके साथ हेयर केयर से रिलेटेड बहुत ही अमेजिंग रेमेडी जो है वो शेयर करने जा रही हूँ। जैसे कि बहुत सारे लोग होते हैं उनके पास टाइम नहीं होता, जो जॉब होल्डर्स होते हैं या स्टूडेंट्स होते हैं उनके पास इतना नहीं टाइम होता कि वो अपनी प्रॉपर केयर कर सकें अपनी हेयर की या बहुत सारे हेयर पैक लगा सकें। तो टाइम की शॉर्टेज की वजह से कुछ टाइम बाद उनका हेयर फॉल भी होता है, हेयर थिन भी हो जाते हैं और जब हेयर फॉल होता है तो लोग डिप्रेशन में भी आ जाते हैं। तो टाइम की शॉर्टेज की वजह से केयर ना करने का जो रीज़न होता है उसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती हैं। तो उन्हीं को ध्यान रखते हुए मैं आज आपको ये रेमेडी जो है वो शेयर करने जा रही हूँ। इस रेमेडी के ज़रिए जिन लोगों को टाइम नहीं है उनकी हेयर पैक लगाने की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। उन्हें हेयर ऑयलिंग के टाइम पे ही इतने ज़्यादा न्यूट्रिशन मिल जाएंगे कि उन्हें अलग से हेयर पैक लगा के अपनी स्कैल्प को क्लीन करने की या नरिशमेंट करने की या न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं। इतना अमेजिंग रेमेडी है ये। अगर आपके बाल झड़ रहे हैं तो वो झड़ना बंद हो जाएंगे, अगर आपके हेयर पतले हैं तो वो मोटे हो जाएंगे और नए बाल भी अराइज हो जाएंगे। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए मैं बताती हूँ आपको अपने स्कैल्प को प्रॉपर न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने के लिए क्या करना है। बट उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ आप उसे सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले अनदर वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इस चैनल पर आपको जो भी रेमेडी मिलती है वो बहुत ही जेन्युइन होती है। मैं वही रेमेडी शेयर करती हूँ जिसका कोई रियली इफेक्ट होता है। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए चलते हैं अपनी video की तरफ। देखिए, सबसे पहले आपको लेने हैं फ्लैक्सीड, जिसे कहते हैं अलसी के बीज। हमने इस अलसी के बीजों से इसका जेल बनाना है। जेल बनाने के लिए आप दो गिलास पानी लीजिए, उसमें एक या डेढ़ चम्मच जो अलसी के बीज हैं वो डाल दीजिएगा और लो टू मीडियम फ्लेम जो है उस पे इस जेल को बनाने के लिए इस पानी को बॉयल होने के लिए रख दीजिए। कुछ टाइम बाद ये जो अलसी के बीज हैं वो पानी में थोड़े-थोड़े से फूल जाएंगे और जो वो पानी है वो थिक कंसिस्टेंसी में आ जाएगा, जेल फॉर्म में आ जाएगा कुछ टाइम बाद। ये आपका पाँच से दस मिनट का प्रोसेस है। बड़े ध्यान से देखिएगा आप उसे चम्मच से लेके कि वो थिक कंसिस्टेंसी में आया या नहीं आया। जब वो थिक कंसिस्टेंसी में आ जाए तो it means in alsi के बीज से वो जेल जो है वो प्रिपेयर हो चुका है। अलसी के बीज में ओमेगा थ्री जो होता है फैटी एसिड वो होते हैं, वो और भी इतने ज़्यादा न्यूट्रिशन होते हैं जो आपके हेयर फॉलिकल्स को मजबूत करने में हेल्प करते हैं। तो ये अलसी का जेल जो है आपको स्ट्रेनर के हेल्प से गरम-गरम ही आपको इसको स्ट्रेन करना पड़ेगा, छानना पड़ेगा, अदरवाइज जब ये ठंडा हो जाएगा तो ये हमारे से स्ट्रेन नहीं होगा। तो इसके ये बीज अलग हो जाएंगे और आपको जेल बहुत अच्छे से मिल जाएगा। अब आपने क्या करना है, उसमें एक कॉम्बिनेशन ऑयल का, castor oil मैं यहाँ पे बता रही हूँ, अरंडी का तेल। देखिए हमें पता होना चाहिए कोई चीज़ कौन से कॉम्बिनेशन से बहुत बेनिफिशियल है। castor oil हेयर को थिक करने के लिए, हेयर फॉल को रोकने के लिए, नई roots पे बाल लाने के लिए बहुत ही हेल्प करता है। मतलब ये ऑयल इतना अप्रोप्रिएट है, इतना ज़्यादा न्यूट्रिटिव है, इसके जैसा कोई भी ऑयल नहीं है, कोई भी मुकाबला नहीं हो सकता इस ऑयल का। बट ये ऑयल सबसे ज़्यादा थिक ऑयल है। इंडिपेंडेंटली अकेला तो हम इसको अप्लाई नहीं कर सकते, हम कॉम्बिनेशन में ही अप्लाई करते हैं। castor oil से रिलेटेड मैंने बहुत सारी वीडियोस बना रखी हैं, नहीं आपने देखी तो आप चेकआउट कर सकते हो, उन्हें देख सकते हो। ये castor oil एक चम्मच आपने अलसी के जेल में मिक्स कर देना है। अब मैंने आपको बताया कि कुछ ना कुछ कॉम्बिनेशन में ज़रूर चाहिए होता है, खाली castor oil भी अप्लाई हम नहीं कर सकते। तो उसके साथ हम जो ऑयल डालेंगे वो है कोकोनट ऑयल। आपको cold pressed virgin coconut oil मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो जिस भी ब्रांड का आप पहले use करते हो या आपको अच्छा लगता है आप वो use कर सकते हो। विंटर है, जम जाता है, थोड़ा सा इसे गर्म कीजिए और उस जेल में आप ऐड कर दीजिए। जब आप सिंपली उसे ऐड करने की कोशिश करोगे करोगे तो वो मिक्स नहीं होगा। ऑयल और उस जेल का जो आपस में जो हम उसको स्टर कर रहे हैं तो वो अलग-अलग ही दिखाई कर देगा। उसको बहुत अच्छे से आ, उसका इन तीनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन अच्छे से आपकी स्कैल्प पे इक्विवेलेंट जाए तो उसके लिए आप क्या करो, एक मिक्सी ब्लेंडर में इन इसको जो आपने ये सब कुछ मिक्स करा है ब्लेंड कर लीजिए। बस फिर उसके बाद आपने क्या करना है, नाइट में आप जैसे आप ऑयलिंग करते हो तो आप उसका प्रॉपर एप्लीकेशन अपनी roots पे कर लीजिए, हेयर लेंथ पे भी कर लीजिए। हेयर लेंथ पे करने का बेनिफिट मैं बताती हूँ आपको। अगर आपके हेयर वेविंग है, स्ट्रेट नहीं है, वॉल्यूम नहीं है आपने आपके हेयर में, जब आप इसका एप्लीकेशन उस पर कर लोगे, नेक्स्ट डे आप जब हेयर वॉश करोगे तो आपका ये प्रॉब्लम भी सॉर्ट आउट होने वाला है। हेयर बिल्कुल स्मूथ, सॉफ्ट, silky, स्ट्रेट और बाउंसी बन जाएंगे। ये जेल इतना अच्छा वर्क करता है। अगर आपके हेयर में स्प्लिट एंड्स हैं, बहुत बेजान बाल हैं, रूखे सूखे हैं, बिल्कुल एक बार के ही एप्लीकेशन से उसका रिजल्ट आपको मिलेगा। मैं आपको दावा करती हूँ इसका एक एप्लीकेशन ही आपको बहुत बेटर रिजल्ट प्रोवाइड करेगा।
और आपको इसको use करना है, इसका फीडबैक मुझे देना है और मुझे बताइएगा कि आपके ऊपर ऐसा किसका रिजल्ट कैसा आया। देखिए, ये जेल बार बार बनाने का अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे दो हफ्तों के लिए स्टोर करके भी रख सकते हो फ्रिज में। और दो हफ्ते में अगर आप इसे use करते हो तो ये अगर आप एक हफ्ते में तीन बार हेयर वॉश करते हो या दो बार, तो उन उस एप्लीकेशन के लिए ये सफिशेंट रहेगा। तो जेल को बार बार बनाने की प्रॉब्लम भी आपकी सॉर्ट आउट हो जाएगी। और ऑयलिंग करके ही हम हेयर वॉश करते हैं तो उसी के साथ ये पैक वाला जो सिस्टम है ये भी आपका सॉर्ट आउट हो जाएगा। तो ये आपको बहुत ही बेनिफिट देने वाली है रेमेडी, अडॉप्ट कीजिए इसे और इसका फीडबैक दीजिए मुझे। और अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल मत जाइएगा। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you.